now let us come to the topic concurrency of straight lines concurrency का क्या मतलब है कि अगर मैं कहूं कि n number of lines are concurrent तो उनका मतलब होता है कि they are passing from the same point तो अगर a k point है तो all of the lines will pass from the same point so these all lines are concurrent okay तो अगर 3 line concurrent है तो उसकी condition क्या होती है जैसे 3 line लेली a1 x plus b1 y plus c1 ऐसी a2 b2 c2 वाली तो इनको concurrent करने की option होती है कि a1 b1 c1 a2 b2 c2 और a3 b3 c3 का determinant शुद भी equal to 0 ठीक है ये condition होती है और एक और condition होती है कि l into a a1 x plus b1 y plus c1 plus m times a2 x plus b2 y plus c2 plus n times a3 x plus b3 y plus c3 equal to 0 where l m n are not all 0 at the same time हो सकता है एक 0 हिन्वे से बट all of them cannot be 0 ठीक है तो ये दो conditions होती है के concurrency चेक करने के लेट से के station 55 फियर पैकेज ठीक है देखो जो नॉर्मल वाला form है कि determinant से करके दिखाना है वह आप 53 और 54 में करना उससे आपको समझ में आ जाएगा आइम टेकिंग दी केस टू जिसमें l plus m और n वाली बात कर थी जहां पर तीनों simultaneously 0 नहीं होने चाहिए मैं उसकी एक application वाला question करा रहा हूं क्योंकि अगर यह question करोगे न determinant से तो बहुत लंबा खिच जाएगा L और M1 इन वाली property से बहुत असान हो जाता है देखो इस question में आपको तीन चार लाइन दे रखिए and you have to prove that these lines common current तो चार लाइन चार लाइन को चारल आपका सुर्ण हो थैं तो यह भी तल बोला ही और मुझे रोखिए कि पहले पहली 3 concurrent है और फिर नीचे की 3 concurrent है अब देखो इसको L प्लस M वाली form में कैसे लिखता हूं यह वाली लिखने है यह वाली line ले रहा हूं और यह वाली line लेता हूं देखो इसको अगर L से multiply करूँगा M से इसको और N से इसको मुझे क्या करना है इसको क्या मिलेगा मैं लेकता जाता हूं 2PX पहली वाली टम से फिर add करा 1 से 1 से तो क्या होगा PY PY cancel और 2QY ठीक है और अगर इसको मैं add करता हूं तो क्या मिलेगा देखो minus 2P यह मिल जाता है मुझे इन दोनों को add करके और अगर मैं अब इस third equation को twice से मैं minus 2 से multiply करके इसमा add कर दूं PX plus QY minus P ठीक है तो देखो क्या होगा सारी terms cancel हो जाएंगी and I'll get 0 so that means this proves कि मेरी पहली तीन terms lines जो है वो concurrent है तो तुमने देखा न अब की मेरे को सिरफ इस वाली property यूज़ करके मुझे determinancy use नहीं करने पड़े तो question कितना असान हो गया ठीक है next लेता हूँ अब इन तीनों को यह वाली हटा देता हूँ अब मैं लेता हूँ नीचे वाली तीन तो यह नीचे वाली तीन लेता हूँ तो देखो मुझे अब क्या क्या चाहिए मुझे यह वाली form चाहिए p-qx-this तो अगर मैं इन दोनों को देखो इन दोनों को minus कर देता हूँ पहली नीचे दोनों को तो यह होगा p-qx plus q-py और minus p-q ठीक है यह हो गया अब इसको इसके साथ compare करता हूँ which is the same equation यह और यह same ही दो है देखो बस यह shift है यहाँ पर तो अगर मैं इसको ऐसे लिखनू minus p-qy minus p plus q यह same हो गया और इसको अगर इसको subtract कर दूँगा तो again I will get 0 so that means नीचे की 3 lines भी concurrent है उपर की 3 lines concurrent proof कर दें नीचे की 3 lines concurrent proof कर दें इसका मतलब everything is concurrent okay now we come to